कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने WORK FROM HOME में एक टी शर्ट को इतना पहना इतना पहना कि अब WORK FROM OFFICE में उनकी छाती खुद उनसे कह रही है, अच्छा वो टी शर्ट था मालिक, हमको लगा परमानेंट टैटू बनवा लिए।
घर बैठे और क्या करें, क्या करें?
कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने लॉकडाउन में बहुत आम चूसा है और कुछ लोगों ने परिवार वालों का खून। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने WORK FROM HOME में इतना सोशल मीडिया चलाया है कि WORK FROM OFFICE में अब उनका सोशल मीडिया चिल्ला चिल्ला के कह रहा है, मालकिन हमें भी देख लो, हम जिंदा है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी आत्मा WORK FROM HOME में तड़प तड़प के हिचकोले खा रही थी सिर्फ एक सवाल पूछने के लिए,
क्या?
Why are you late today? हाँ, इतना टाइम कैसे लग गया तुमको office आने में? हैं, टाइम से नहीं आ सकते? आज क्या नया बहाना तुम्हारे पास में?
Why are you always late to office, PRAVEEN? बताओ अभी बताओ, ये कोई टाइम है? ये कोई टाइम है?
कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके WORK FROM HOME में पैर भी बोल उठे, मालिक बड़े अश्लील हो गए हैं, आजकल घुटने के नीचे कुछ पहनते ही नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको WORK FROM HOME में अरुण लाल जी की कमेंट्री का मतलब समझ में आया।
क्या मतलब?
दबाव में भी बहुत अच्छा प्रदर्शन रहता है इनका।
इतना काम करा है ना बाबा।
कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके लिए गाना लिखा गया था, सोचता हूं कि वो कितने मासूम थे, क्या से क्या हो गए देखते देखते। कुछ लोगों को WORK FROM OFFICE पसंद है, ना कि WORK FROM HOME, क्योंकि अगर WORK FROM HOME में 10-15 दिन और काम कर लेते तो घर वालों को यकीन हो जाता कि इसका office में भी कोई काम नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको पेट्रोल 100 का हो जाए, 150 का हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनको वैसे भी बाइक की चाबी उधार में लेनी है और बाइक रिटर्न करते हुए खाली यही कहना है, यार बाकी सब ठीक है, तेरी गाड़ी थोड़ा सर्विसिंग मांग रही है।
हाँ, होते हैं।
कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका WORK FROM HOME जो है वो अभी भी ऑन है, बिल्कुल मजे से वो अपना वक्त जो है वो व्यतीत कर रहे हैं अपने घर पर।
भाई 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 ठीक है भाई।
आए, आए।
भाई बाद में बात करते हैं भाई, अब आराम।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, ओके।
ठीक है हम्म।
भाभी भाभी।
कुछ लोगों को WORK FROM HOME में बड़ा फायदा हुआ। उनको अब जाके पता चला कि उनके घर में छह खिड़कियां हैं, सात पर्दे हैं, एक बालकनी है और चिमनी है जो तीन साल से सर्विसिंग नहीं हुआ।
दैट्स ट्रू, लेकिन एक्चुअली में मुझे अब जाकर के मालूम चला कि मेरे घर में क्या क्या और क्या क्या नहीं है, बिकॉज मैं घर में रहता कहाँ था। <laughs>